हेलो स्टूडेंट, आज है 11 मई 2023 और आज के Current Affairs के क्वेश्चंस हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह के हम प्रश्नों को डालते रहते हैं। चलते हैं हमारे आज की मोटिवेशनल लाइन पर। हमारी आज की मोटिवेशनल लाइन है, उम्मीद और विश्वास का छोटा सा बीज खुशियों के विशाल फलों से बेहतर और शक्तिशाली है। उम्मीद और विश्वास का छोटा सा बीज खुशियों के विशाल फलों से बेहतर और शक्तिशाली है। इस लाइन पर एक लाइक ज़रूर बनता है। तो आज का जो हमारा लाइक का जो टारगेट है वह केवल 50 का है और इसमें आप थोड़ा सा सहयोग करेंगे तो ये टारगेट हमारा पूरा हो जाएगा। चलते हैं हमारे प्रश्नों की ओर। हमारा जो पहला प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय आर्गनिया दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन 10 मई, 9 मई, 7 मई और 5 मई। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए 10 मई को। 10 मई को आर्गनिया दिवस मनाया गया और ये ऑर्गन पेड़ के पर्यावरणीय महत्व के बारे में जागरूकता और समझ को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। इसको यूनेस्को द्वारा 2021 में इसकी स्थापना की गई थी। कुछ महत्वपूर्ण दिवस हैं जो हमें ध्यान रखने हैं। 1 मई को श्रमिक दिवस, गुजरात और महाराष्ट्र दिवस भी 1 मई को है। 2 मई को टूना दिवस और विश्व अस्थमा दिवस 2 मई को। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब है? 3 मई को। कोयला खनिक दिवस व अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस 4 मई को। विश्व पुर्तगाली भाषा दिवस, विश्व हाथ स्वच्छता दिवस 5 मई को। इंटरनेशनल नो डाइट डे 6 मई को। एथलेटिक्स दिवस कब है? 7 मई को। विश्व रेड क्रॉस दिवस 8 मई को। रूस विक्ट्री दिवस आपके 9 मई को। इन दिवसों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में फिच रेटिंग्स ने 2023-24 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो दोस्तों सही आंसर होगा 6%। 6% दर रहने का अनुमान लगाया गया।
अगला प्रश्न, हाल ही में तीसरी जी ट्वेंटी विकास कार्य समूह की बैठक कहाँ शुरू हुई? ऑप्शन पुणे, नई दिल्ली, गोवा, इनमें से कोई नहीं, तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी गोवा। गोवा में ये बैठक रखी गई और इस पर महिला और अर्थव्यवस्था, उभरते हुए क्षेत्र और काम का भविष्य, इस पर विशेष जोर दिया गया। गोवा की अन्य करंट अफेयर्स जो है, गोवा के केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने गोवा में आभूमि बचाओ अभियान शुरू किया। गोवा सरकार ने the vision for of school eye health कार्यक्रम शुरू किया। भारत के दूसरे सबसे लंबे केबल स्थित आठ लाइन जुआरी ब्रिज का उद्घाटन गोवा में हुआ। नवी विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का उद्घाटन गोवा में हुआ। तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोवा में आयोजित किया गया। अगला देखते हैं प्रश्न, हाल ही में संस्कृत मंत्रालय और माई जी माई जी ओ वी ने किस नाम के एक सिंगिंग टैलेंट हंट लॉन्च किया? ऑप्शन सुर संग्राम, युवा प्रतिभा, गायन गौरव, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा युवा प्रतिभा। युवा प्रतिभा नाम का सिंगिंग टैलेंट हंट लॉन्च किया गया और ये इसका जो उद्देश्य है वह है विभिन्न गायन विद्याओं में नई और युवा प्रतिभाओं का चयन तथा उनकी पहचान करके राष्ट्रीय तौर पर जमीनी स्तर पर भारतीय संगीत को बढ़ावा देना, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। और इसका नाम क्या रखा गया? युवा प्रतिभा। इसमें किन किन गीतों का संग, संकलन होगा? वो है लोक संगीत, देशभक्ति गीत, समसामयिक गीत। और जो विजेता होगा उसको क्या मिलेगा ये भी ध्यान रखना है। तो विजेता को डेढ़ लाख रुपए और ट्रॉफी के साथ प्रमाण पत्र। सेकंड जो रहेगा उसको एक लाख रुपए और थर्ड प्राइज जो है वह है पचास हज़ार विद ट्रॉफी और प्रमाण पत्र। ये इनाम राशि रखी गई है। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस देश ने पीटर्सबर्ग क्लाइमेट डायलॉग की मेजबानी की है? ऑप्शन है जर्मनी, फ्रांस, इटली, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा जर्मनी। जर्मनी और संयुक्त अरब अमीरात ने इसकी मेजबानी की है और इसमें जो जलवायु परिवर्तन और संयुक्त राष्ट्रीय फ्रेमवर्क कन्वर्जन के लिए पार्टियों के 28वें सम्मेलन का आयोजन किया गया। कौन सा सम्मेलन है? कितना? 28वां सम्मेलन है। और इसमें कितने देशों के मंत्रियों ने भाग लिया? 40 देशों के मंत्रियों ने इसमें भाग लिया। और इस कार्यक्रम में चर्चा का मुख्य विषय नव-, नवीनकरणीय लक्ष्य, जलवायु, वित्त और ग्लोबल स्टॉक थे।
अब जर्मनी की बात आती है तो जर्मनी के जो मुख्य प्रश्न देख लेते हैं। एंजेला मर्केल को सर्वोच्च सम्मान तथा यूनेस्को का शांति पुरस्कार दिया गया। जर्मनी ने अभी हाल फ़िलहाल में तीन अपने परमाणु संयंत्रों को बंद करने का निश्चय लिया है। सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन वाले शहरों में बर्लिन सबसे टॉप पर रहा है। इन बातों का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किस राज्य ने समर्पित बुनियादी ढांचा विकास निगम की स्थापना की है? ऑप्शन है राजस्थान, महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश और इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन बी, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने समर्पित बुनियादी ढांचा विकास निगम की स्थापना की है। अब महाराष्ट्र में सलोखा योजना लागू हुई है। महाराष्ट्र ने जो विकलांग कर्मचारियों को चार प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है और सार्वजनिक परिवहन वाले शहरों में जो मुंबई जो है वह कौन से स्थान पर रहा है? उन्नीसवें स्थान पर रहा है। तो इन चीज़ों का हमें ध्यान रखना होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में साठ प्रतिशत वैश्विक मातृ मृत्यु वाले दस देशों में सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? ऑप्शन है जापान, अमेरिका, भारत, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा भारत। भारत जो है मातृ मृत्यु वाले दस देशों में शीर्ष पर है। अब ये रिपोर्ट जो पेश की गई वह किसने की, ये हम थोड़ा सा चर्चा करते हैं। तो डब्ल्यू एच ओ, यूनिसेफ और U N E P F द्वारा ये ट्रैकिंग रिपोर्ट बनाई गई। और ये कहाँ इसका सम्मेलन हुआ? तो इसका अंतर्राष्ट्रीय मातृ नवजात सम्मेलन, स्वास्थ्य सम्मेलन हुआ, जो साउथ अफ्रीका के केपटाउन में हुआ। कहाँ हुआ? साउथ अफ्रीका के केपटाउन में। इन्होंने ये रिपोर्ट तैयार की है। इनके मुताबिक वैश्विक स्तर पर मृत्यु, मातृ मृत्यु और नवजात मृत्यु 60 प्रतिशत हुई है। वह सबसे ज़्यादा 60 प्रतिशत हिस्सा केवल 10 देशों का है और बाकी 40 प्रतिशत अन्य देशों का है और इनमें जो शीर्ष पर जो है वह भारत है। तो इस प्रकार ये रिपोर्ट आई है और इसी प्रकार भारत के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस देखते हैं। आईसीसी पुरुष टीम में, क्रिकेट टीम में कौन से स्थान पर है? प्रथम स्थान पर है। और हाल फ़िलहाल अभी रिफाइंड ईंधन का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता कौन है? वह भारत है। भारतीय वित्तीय ढांचे में सुधार पर राष्ट्रमंडल समूह की अध्यक्षता कौन करेगा? वह भी भारत करेगा।
और सबसे ज़्यादा महिला पायलट कहाँ पर है? वह भी भारत में है। ये रिपोर्ट किसने दी है? डीजीसीए ने ये रिपोर्ट दी है। और भारत के जो अभी हाल में अमेरिकी एम्बेसडर नियुक्त किए गए, वो उनका नाम क्या है? एरिक ग्रासेटी। अभ्यास ला परोस के तीसरे संस्करण का आयोजन भारत के द्वारा किया जाएगा। तो इस तरह से ये प्रश्न बनते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किस मंत्रालय ने मंत्रालय ने लर्निंग मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम सक्षम लॉन्च किया है? किसको लॉन्च किया है? सक्षम लॉन्च किया है। ऑप्शन है नीति आयोग, कृषि मंत्रालय, वित्तीय मंत्रालय और स्वास्थ्य मंत्रालय। सही आंसर होगा ऑप्शन डी, स्वास्थ्य मंत्रालय। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत ने किस देश को एक बिलियन डॉलर क्रेडिट लाइन प्रदान की है? ऑप्शन है बांग्लादेश, श्रीलंका, पाकिस्तान और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सही आंसर होगा ऑप्शन ए श्रीलंका। श्रीलंका को एक बिलियन डॉलर देने क्रेडिट लाइन प्रदान की है। अब श्रीलंका के जो बैंक ने एक भारतीय रुपया नामित नोस्ट्रो का खाता खोला है। दिवंगत CDS विपिन रावत के सम्मान में श्रीलंका के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में एक घंटी लगाई गई। भारत ने आर्थिक सहायता योजना के तहत श्रीलंका को कितनी बसें दी है? पचास बसें दी है। और अभी हाल में 2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी कौन करेगा? वह श्रीलंका करेगा। इस इन इंपॉर्टेंट नोट्स को हमें ध्यान रखना है। हाल ही में किस राज्य में इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि को लॉन्च किया गया? ऑप्शन है केरल, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश। इसके तहत इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि के तहत हर महिला को पंद्रह सौ रुपये दिए जाएँगे। अब हिमाचल प्रदेश सरकार ने डेयरी किसानों का समर्थन करने के लिए संजीवनी परियोजना प्रारंभ की है और हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को यूरोपीय जीआई टैग मिला है। मुलेठी ऑर्गेनाइज्ड लिकोरस मुलेठी की खेती करने वाले भारत का पहला राज्य कौन सा है? हिमाचल प्रदेश है। मुलेठी की खेती करने वाला पहला राज्य कौन सा है? हिमाचल प्रदेश है। और न्यायमूर्ति सबीना को हिमाचल प्रदेश के हाईकोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने Laureus sportsman of the year 2023 award जीता है? Option Karim Benzema, Cristiano Ronaldo, Mohamed Salah और लियोनल मेसी। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी लियोनल मेसी। अब लियोनल लियोनल मेसी की बात करें तो यह एक ऐसे एथलीट हैं जो एक ही वर्ष में world sportsman of the year और world team of the year award दोनों ही इन्होंने जीते हैं। और दूसरे अवार्ड की बात करें तो मीरा सयाल को कौन सा अवार्ड मिला है? B A F T A fellowship. Maria Steno मारी, मारिया स्टेपानोवा ने लिपजिंग बुक पुरस्कार जीता है। और दलाई लामा को चौसठ साल बाद में कौन सा पुरस्कार मिला है? रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है। लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड किसे मिला? तो विद्या बालन और आशा भोसले को ये अवार्ड मिला है। वीरता पुरस्कार पाने वाली पहली आईएएफ अधिकारी कौन है? दीपिका मिश्रा। हाल ही में किस देश के सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिकता का अपराध की श्रेणी से मुक्त किया है? तो ऑप्शन श्रीलंका, फ्रांस, इटली, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा श्रीलंका। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने राज्य रोबोटिक्स फ्रेमवर्क लॉन्च किया है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी तेलंगाना। अगला प्रश्न है, हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक पर 1.73 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? ऑप्शन है यस बैंक, एक्सिस बैंक और एचएसबीसी बैंक और इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा एचएसबीसी बैंक। अगला प्रश्न है, हाल ही में बैडमिंटन एशिया ने किस तक, किसे तकनीकी अधिकारी समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया है? ऑप्शन है नीरा टंडन, अजय विज, उमर रशीद, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी उमर रशीद। उमर रशीद को तकनीकी अधिकारी समिति का अध्यक्ष चुना है। अगला आज का जो हमारा प्रश्न है जिसे आपको कमेंट बॉक्स में आंसर लिखना है वह ये है, हाल ही में बच्चों के लिए डिजिटल हेल्थ कार्ड बनाने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? इसका विथ डिस्क्रिप्शन के साथ में आपको आंसर देना है।
और जो कल का जो हमारा जो प्रश्न था वह है, हाल ही में उत्तर प्रदेश किस जिले, उत्तर प्रदेश के किस जिले में पहले फार्म, फार्मा पार्क की स्थापना को मंजूरी दी गई? ऑप्शन गोरखपुर, वाराणसी, ललितपुर, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर काफ़ी यूजर्स ने सही आंसर दिए हैं, जो सही आंसर है ललितपुर, और डिस्क्रिप्शन के साथ में आंसर दिए हैं। दोस्तों इसी तरह से आप आंसर देते रहें और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।